आंदोलन में परस्पे विरुदावास क्यों है अब आपने यहां पर राजबीर सिंग जादोंजी के इस्टेटमेंट को सुना उन्होंने बताया कि हम यह नहीं कर रहे हैं हम तो सोला तारिक को ग्रामीड भारत बंद का आवहान कर रहे हैं एक तासे तो किसान मोर्चा उससे द्धनी होती थी कि देश बर के जितने भी किसान सगटन हैं वह एक बैनर तले आकर सेवति रूप से किसानों के हितों के संदर में संगर्ष करने के लिए आएं अब सेवति किसान मोर्चा ग्यर राजने दिख इस सवरसे द्धने दियोदा है जो पहला वाला था वो राजनी जिद्धि हो गया इस आंदोननका आवाज़ू पंजाब से चलकर आ रहा है उसका नम दिया एक किसान मजदूर मोर्चा तो आपसे जानना है चाता हूं किर चलकर आ रहा है वाकई clock eg ये देश बहुत बुराट देश है अलग-अलग तरीके के संगठन होते हैं उनके काम करने के अलग-अलग तरीके के होते हैं आप जिस बात पर जोर दे रहे हैं आप इस बात को भूल ले हैं कि तीन सो अठक्तर दिन तक जो आंदोलन चला था उस आंदोलन में ये जो सहीव किसान मजदूर मोर्चे का जो गठन हुआ है उसके जो नेता है पंडेर साथ वो सहीव किसान मोर्चे के कैम्प के साथ नहीं ब होले है Sono Tariq को गिरे अस काम के लिए लेकिन इसका तरू है कि यह जो ठैरा को निकल कर रहा है हम उनके साथ आशहमत हैं हम लेकिन छा नहीं हो सकते हैं अलेगाइन हो सकती है और अराजनितिग कहना तो सहीं कि सांव मर्चा Kenneth पांसो भी संगठन है अलगलग लोग की राजनीचिक धारा है अलगलग सही किसान मोर्चे ने कोई प्लेफरम कड़ा नी किया तर जो लोग चुनाव लड़े थे राजयवाल जी दूसरे लोग चड़ुनी साहब यह लोग अपने अपने राजनीचिक पार्टियों के नाम से लड़ेते, सेविकिसान मोर्ची के नाम से नहीं लड़ेते, इसको राज्जी जी के साथ गटमट बत कीजिए, यह एक कॉमन इश्व है, इस कॉमन इश्व पर सब्सक्राइब कीजिए,